Hello friends, welcome to our YouTube channel B trick पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं आपके फ्रेंड विश्वजीत। सो मेरी तरफ से मेरे पूरे के पूरे B-Trick family को हैप्पी न्यू ईयर। तो फ्रेंड्स आज आप लोगों के लिए काफी सारे ऑफर्स लेके आ गया हूं, लेकिन उससे भी बड़ा बात तो ये है कि आज आप लोगों के लिए पेटीएम केवाईसी के बारे में पूरे के पूरे फुल अपडेट लेके आ गया हूं कि आप लोगों के दिल में जितने भी सारे सवाल चल रहे हैं केवाईसी के बारे में, काफी सारे लोगों का आप लोगों ने वीडियो देखे हो, कुछ लोग सही इन्फॉर्मेशन दिए हैं, कुछ लोग गलत इन्फॉर्मेशन दिए हैं, लेकिन भाई सभी के सभी इन्फॉर्मेशन का अपडेट है मेरे पास। तो मैं आज आपको जो भी अपडेट दूंगा तो मुझे तो उम्मीद है कि इस अपडेट के बाद आपको और कुछ वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगा केवाईसी के बारे में। तो फ्रेंड्स प्लीज इस वीडियो को पूरा शुरू से लेकर एंड तक देखना, आपके दिल में जितने भी सारे सवाल है तो सभी के सभी क्वेश्चन का आंसर आपको मिल जाएगा। तो चलो वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको कुछ ऑफर बता देता हूं, उसके बाद एंड में आपको जो है केवाईसी के बारे में फुल अपडेट दे दूंगा। तो फ्रेंड्स जो ऑफर मैं बताने वाला हूं, हालांकि काफी सारे लोग इस ऑफर के बारे में ऑलरेडी जान चुके हो, फिर भी चलो यार बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो लोग मेरे वीडियो के लिए वेट करते हैं, तो उन लोगों के लिए दोबारा बता देता हूं कि ऑफर क्या क्या है। फ्रेंड्स सबसे पहले आप निकी ऐप को ओपन करो। तो निकी ऐप पर एक ऐसा ऑफर चल रहा है जहां पे अगर आप अमेजोन पे से 1 रुपीज पे करोगे उसके बदले में अमेजोन पे पर 20 रुपीज का कैशबैक मिल जाएगा। तो निकी ऐप को ओपन करो। निकी ऐप को ओपन करने के बाद आपको जो है लैंडलाइन बिल पेमेंट करना है। तो वहां पे आप जो वहां पे चैटिंग ऑप्शन रहता है ना, तो वहां पे लिख दो लैंडलाइन। उसके बाद वो लोग बोलेगा कि कौन सा ऑपरेटर है, तो आपको एयरटेल चूज करना है। एयरटेल या फिर किसी भी चूज कर दो, तो एयरटेल ही चूज करो, बहुत बढ़िया रहता है। तो एयरटेल चूज करने के बाद आपको मोबाइल नंबर डालने के लिए बोलेगा, तो यार आप 11 डिजिट का कुछ भी डाल दीजिए, आप सही हो गलत हो कुछ नहीं जाता भाई, आप 11 डिजिट का कुछ भी डाल दीजिए। उसके बाद आपको मतलब कि दोबारा आपको प्रीव्यू के लिए बोलेगा, तो यहाँ पे यस कर दीजिए। उसके बाद उसको कंफर्म कीजिए। तो उसके बाद पेमेंट के लिए बोलेगा, तो पेमेंट ऑप्शन पे आपको जो है अमेजोन पे सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो अमेजोन पे सिलेक्ट करने के बाद आपका जो भी अमेजोन पे पर पैसा है वहां से आप पेमेंट कर दीजिए बस 1 रुपीज। उसके बदले में आपका अमेजोन पे पर इंस्टेंटली 20 रुपीज का कैशबैक मिल जाएगा। जैसे कि फ्रेंड्स मैंने भी किया तो मेरा भी इंस्टेंटली कैशबैक आ गया। यहाँ पे कैशबैक भी आप देख सकते हो। तो ऐसे करके आप ले सकते हो। फ्रेंड्स यहाँ पे एक बात आपको बता देता हूँ, ये जो कैशबैक दे रहा है हो सकता है कि बाद में ये कैशबैक रिफंड हो जाएगा, लेकिन इससे पहले आपको इस कैशबैक को यूज कर लेना है। लेकिन मुझे पता है कि 20 रुपीज पे आप कितना रिचार्ज करोगे, इसके लिए मैंने एक प्लान सोचा है। कॉम्पेरीफाई को यूज कर लो और ये जो कैशबैक मिला है ये कैशबैक को आप कॉम्पेरीफाई पे ट्रांसफर कर लो। तो आप जाओ कॉम्पेरीफाई पे और वहां पे किसी भी एक एयरटेल वोडाफोन ऐसा कुछ मोबाइल नंबर एंटर कर दो, लेकिन गलती से भी यार जियो का नंबर मत एंटर करना। तो एयरटेल वोडाफोन ऐसा कुछ भी एंटर करने के बाद आप 20 रुपीज अमाउंट डाल दीजिएगा और रिचार्ज कीजिएगा और पेमेंट कीजिएगा अमेजोन पे से, और अमेजोन पे पर जो कैशबैक आया है वो कैशबैक को यहाँ पे पेमेंट कर दीजिए। जैसे ही करेंगे तो रिचार्ज हो जाएगा फेल्ड और कुछ ही देर के अंदर या फिर इंस्टेंटली भी आपको जो पैसा था वो पैसा कैशबैक आ जाएगा कॉम्पेरीफाई की रिचार्ज पॉइंट पर, जो रिचार्ज पॉइंट को आप कभी भी कहीं भी यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप एक काम करो, जिस अमेजोन पे अकाउंट पर आपका ज्यादा ज्यादा पैसा है उस अमेजोन पे अकाउंट पे इस ऑफर का लाभ मत उठाओ, क्योंकि पता नहीं फ्रेंड्स ये जो कैशबैक दे रहे हैं हो सकता है फ्रेंड्स कभी भी ये रिफंड हो जाएगा। इसीलिए यार न्यू न्यू अकाउंट बनाओ। बस आपको तो पता है कि कैसे अनलिमिटेड अकाउंट बनता है, तो उसी तरीके को यूज करके अमेज़न पे ज्यादा से ज्यादा अकाउंट बनाओ। बस आप यूपीआई के थ्रू 1 रुपीज करके ऐड कर लो, उसके बाद इस ऑफर को काम पे लगा के जितना मर्जी उतना पैसा कमाते जाओ। फ्रेंड्स बहुत ही आपके लिए हेल्पफुल होगा और एक निजी अकाउंट से आप अनलिमिटेड अमेज़न पे अकाउंट का एड मनी ये कर सकते हो। फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ ये ऑफर आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो चलिए नेक्स्ट ऑफर की ओर जाते हैं। भाई नेक्स्ट ऑफर आ रहे हैं फोन पे की तरफ से। तो फ्रेंड्स फोन पे पर और zingoy पर एक ऐसा ऑफर है कि अगर आप इस महीने पे, ठीक है, आप zingoy पे फोन पे के थ्रू 2 ट्रांजेक्शन करेंगे 10 रुपीज करके या फिर उससे ज्यादा के अमाउंट का, तो आपको 100% कैशबैक मिलेगा। तो 10-10 करके 20 रुपीज का यहाँ पे फायदा होने वाला है। तो आप एक काम कर सकते हैं, आप जाइए zingoy को ओपन कीजिए, ओपन करने के बाद सर्च कीजिए zingoy gift card, तो वहां पे 10 रुपीज वाला गिफ्ट कार्ड मिलता है। तो सबसे बढ़िया होगा कि यार 10 रुपीज वाला एक गिफ्ट कार्ड सबसे पहले खरीद लीजिए, पेमेंट कर दीजिए आप फोन पे से। जैसे ही 10 रुपीज का पेमेंट करेंगे इंस्टेंटली आपको गिफ्ट कार्ड मिल जाएगा और आपका 10 रुपीज इंस्टेंटली रिफंड हो जाएगा। उसके बाद और एक वही सेम तरीका अपना के 10 रुपीज का गिफ्ट कार्ड खरीद लीजिए और पेमेंट कर दीजिए फोन पे से और इंस्टेंटली आपको वहां पे 10 रुपीज रिफंड मिल जाएगा और यहाँ पे और भी आ जाएगा 10 रुपीज। तो आपके पास हो गया है 20 रुपीज का गिफ्ट कार्ड। तो इस 20 रुपीज का गिफ्ट कार्ड को आप कभी भी कहीं पे भी कोई भी गिफ्ट कार्ड परचेसिंग पे लगा सकते हो। तो मैं नहीं बताऊंगा कि आप इस पे यूज कीजिए या फिर वहां पे यूज कीजिए, आप खुद की मर्जी, आपका जब भी जरूरत पड़ेगा तब भी इस 2 गिफ्ट कार्ड को आप एक साथ में या फिर अलग अलग पे यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलो नेक्स्ट अपडेट की ओर जाते हैं। भाई नेक्स्ट अपडेट देंगे केवाईसी के बारे में। फ्रेंड्स काफी सारे लोग बोल रहे हैं कि पेटीएम का फुल केवाईसी कैसा होगा, काफी सारे लोग बोल रहे हैं कि जो मिनी केवाईसी किए हैं वहां पे क्या कैशबैक सच में रिसीव होगा, क्या हम एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट पर पैसा ट्रांसफर कर पाएंगे, क्या हमारा जो पैसा है क्या वो बैंक अकाउंट पर ट्रांसफर हो पाएगा। ऐसे काफी सारे क्वेश्चन आपके दिल में है। तो चलिए फ्रेंड्स आपके दिल में जितने भी सारे क्वेश्चन है सभी के सभी क्वेश्चन को क्लियर कर देते हैं। सबसे पहले जो क्वेश्चन आता है, क्या हमने जो मिनी केवाईसी किया है उस केवाईसी के ऊपर हमारा पेटीएम पेमेंट बैंक ओपन हो सकता है? तो फ्रेंड्स चलो आपको दिखा देते हैं कि केवाईसी ओपन होगा कि नहीं। फ्रेंड्स कल भी मैंने एक पेटीएम अकाउंट को मिनी केवाईसी किया था। तो कल मैंने जो अकाउंट को मिनी केवाईसी किया, मुझे उम्मीद है कि जितने भी सारे लोग वीडियो देख रहे हो उनमें से मैक्सिमम लोग भी कोई ना कोई अकाउंट को तो मिनी केवाईसी पे अपडेट किए हो। इनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जो लोग सही सही इन्फॉर्मेशन देके मिनी केवाईसी किए हैं और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो लोग गलत इन्फॉर्मेशन देके केवाईसी किए हैं। तो उन दोनों लोगों के लिए एक ही अपडेट है कि अगर आपको पेटीएम पेमेंट बैंक ओपन करना है तो यार देखो आप सही दिए हो गलत दिए हो कुछ फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपको जो है बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन करना ही पड़ेगा, तभी जाकर आप वहां पे पेटीएम पेमेंट बैंक की एक्सेस कर सकते हो। एक बात बता देता हूं कि देखो यार यहाँ पे जो बैंक वाला सेक्शन है तो बैंक वाले सेक्शन पे क्लिक करो, तो वहां पे तो आपको पता है कि एडेड नॉमिनी का ऑप्शन आता है। उसके बाद आपको कुछ मतलब कि स्टेप दिया जाता है, जिस स्टेप को फिलअप करने के बाद आपका जो बैंक है उसको वेरिफिकेशन पेंडिंग पे भेजा जाता है। तो वेरिफिकेशन पेंडिंग का मतलब एक ही है कि आपको बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट देके केवाईसी कंप्लीट करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपका यहाँ पे अकाउंट जो है वो एक्सेस आप कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको एक काम करना पड़ेगा कि आपका नियरेस्ट जो भी बायोमेट्रिक सेंटर है, मतलब कि जहां पे बायोमेट्रिक केवाईसी हो सकता है, तो वहां पे आपको जाना पड़ेगा। लेकिन आपको पता कैसे चलेगा कि आपके नियरेस्ट कहाँ पे बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट देकर केवाईसी अपडेट हो रहे हैं? तो यार देखो वहां पे जो ऑप्शन मिलता है ना कि मतलब कि वेरिफिकेशन पेंडिंग या फिर visit near by KYC store, ऐसा करके जो भी ऑप्शन मिलता है वहां पे क्लिक करो। जैसे ही क्लिक करोगे यार आपके सामने एक पेज आ जाएगा जहां पे दिखाएगा कि आपका स्टेट एंड डिस्ट्रिक्ट। तो आप सबसे पहले स्टेट सिलेक्ट करो, जैसे कि मेरा वेस्ट बंगाल है तो मैं वेस्ट बंगाल को सिलेक्ट कर लेता हूं। और डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें तो यार देखो केवाईसी मतलब कि फिंगरप्रिंट देकर बायोमेट्रिक केवाईसी सभी के सभी डिस्ट्रिक्ट पर अभी अवेलेबल नहीं है। तो जैसे कि मेरा डिस्ट्रिक्ट है पश्चिम मेदिनीपुर, तो इस लिस्ट पे पश्चिम मेदिनीपुर नहीं है, तो मैं कोलकाता को देकर दिखा देता हूँ। जैसे ही कोलकाता को सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे देखो यार काफी सारे ऑप्शन है, काफी सारे जगह पे होता है। जो भी जगह आप देखोगे आपका नियरेस्ट जो भी होगा उस जगह को सिलेक्ट कीजिए, उसका फोन नंबर भी आपको देखने को मिल जाएगा। आप अगर फोन से भी उन लोगों को कॉन्टेक्ट करने की कोशिश करना चाहते हैं तो आप फोन से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, पूरा डिटेल्स ले सकते हैं और कब जाना होगा, कब उसका मतलब स्टोर ओपन रहेगा, सब कुछ आप उनसे फोन करके बात करके जान सकते हैं। उसके बाद आपको आपका कोई भी एक डिटेल्स जो जो दिया गया था, जैसे कि Aadhaar card, PAN card, voter ID, job card, driving licence, इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाना है। उसके बाद आपको फिंगरप्रिंट देके या फिर उसका जो डॉक्यूमेंट्स है उसका एक कॉपी वहां पे जमा करके आप फुल केवाईसी पे आपका अकाउंट को अपडेट कर सकते हैं। उसके बाद ही आपको जो है आपका पेटीएम पेमेंट बैंक दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था पेटीएम पेमेंट बैंक के बारे में अपडेट। तो फ्रेंड्स अभी बात आता है कि जिन लोगों ने गलत केवाईसी डिटेल्स डाल के मतलब कि मिनी केवाईसी किया है तो उन लोगों के लिए क्या होगा। भाई आप सही डिटेल्स दो या फिर गलत डिटेल्स दो, जो भी डिटेल्स देके किए हो आप जब तक ना सही डिटेल्स देके फुल केवाईसी पे आपका अकाउंट को अपग्रेड ना कर रहे हो तो तब तक आपका जो क्या है पेटीएम पेमेंट बैंक ओपन नहीं होगा। लेकिन खुशखबरी तो ये है कि आप कुछ भी डिटेल्स देके अगर अपडेट कर देते हो तो आपका अकाउंट हो जाता है मिनी केवाईसी, जहां पे आप अप टू 10,000 रुपीज तक की ट्रांजेक्शन कर सकते हैं पर मंथ। जैसे कि यार ये जो मिनी केवाईसी हो गया ना आपका अकाउंट, तो इस अकाउंट पे कैशबैक भी रिसीव होगा। आपको अगर विश्वास नहीं होता तो चलिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे ग्रैब 50 लगाकर एक रिचार्ज करता हूँ और आपको कैशबैक मिलता है क्या नहीं लाइव दिखा देता हूँ। देखो यार रिचार्ज वाले सेक्शन पे जाके हैप्पी प्रोमो कोड पे मैं ग्रैब 50 को अप्लाई किया, तो इस पे मैं रिचार्ज करूंगा तो दिखा देता हूँ रिचार्ज करने के बाद कैशबैक आता है क्या नहीं। तो देखो यार रिचार्ज हो गया कंप्लीट और मुझे कैशबैक भी मिल गया। देखो यार इंस्टेंटली कैशबैक रिसीव हो गया। इसका मतलब जो भी अकाउंट को मिनी केवाईसी करोगे वो हो सकता है सही डिटेल्स दो या फिर गलत डिटेल्स दो, तो उस पर कैशबैक आपको मिलेगा ही मिलेगा।
अभी क्वेश्चन आता है क्या हम इस मिनी केवाईसी अकाउंट से किसी दूसरे अकाउंट को पैसा सेंड कर पाएंगे? तो चलो यार लाइव एक्सपेरिमेंट करते हैं। तो यार चलो मैं किसी दूसरे नंबर को मैं पैसा सेंड करूंगा। तो यहाँ पे 50 रुपए एंटर कर देता हूँ, सेंड करता हूँ। देखो यार यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जब तक ना आप केवाईसी फुल कंप्लीट करोगे तब तक आप पैसा सेंड नहीं कर पाओगे। ये पिछले बार भी होता था तो इस बार भी वही सेम नियम है, ठीक है। तो अभी हम पैसा कैसे सेंड करेंगे? तो यार स्कैन एंड पे तो है आपके पास, तो आप स्कैन एंड पे को यूज करके किसी भी मर्चेंट को कभी भी कहीं भी पैसा सेंड कर सकते हैं। तो ये था केवाईसी के बारे में अपडेट। अभी भी अगर केवाईसी के बारे में और भी कुछ जानना है आपको तो मुझे जरूर कमेंट करके बताइएगा, जिसका आंसर मैं 100% देने की कोशिश करूंगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो यार करो लाइक और करो अपनी फ्रेंड्स के साथ शेयर, और ऐसे मजेदार वीडियो और पूरे डिटेल्स के साथ वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो फ्रेंड्स चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे नेक्स्ट कोई बिगेस्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।